आप लोग जो ये गार्निशिंग देख रहे हैं ना, जितना कलरफुल ये है, इतना ही कलरफुल मेरा cake रहेगा। आज Holi special cake मैं बनाने जा रही हूँ, आप लोग ज़रूर बनाना। हाय फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और ये देखिए, मैं भी अपना टिन उलट कर दिखाई थी, उसमें से गिरा नहीं था, बाद में छुरी टच करी हूँ तो वो गिरा है। तो जब मैं है ना वनीला का बनाती हूँ तो वो ऐसे ही रहता है, लेकिन जब मैं चॉकलेट वाला बनाती हूँ ना तो वो ऐसा नहीं रहता है, वो लगता है कि टूट जाएगा। इसके लिए मैं ना चारों साइड से पहले उसको रिमूव करती हूँ, फिर निकालती हूँ। तो आप लोग जब भी वनीला बनाए ना तो ये एक बार ट्राई ज़रूर कर सकते हैं। और ये देखिए, ये मेरा सादा पानी है, मैं इसके लिए दिखा रही हूँ कि बाई चांस आप लोग को लगे कि मैं अरे कुछ और डालती हूँ तो मैं कुछ भी नहीं डालती हूँ। और ये मालाज का मैं क्रश डाल रही हूँ और मैं प्रिस्टीन कंपनी का प्रीमिक्स यूज़ करती हूँ और वो अस्सी ग्राम ली हूँ। और उसमें है ना थोड़ा ज़्यादा ही मैं स्ट्रॉबेरी का इमल्शन डाली हूँ, इसलिए इतना ज़्यादा पिंक आया है। ऐसा नहीं है कि मेरा फ़िल्टर लगा हुआ है, वो उतना पिंक है ही। और ये है ना बीच में मैं व्हिपिंग क्रीम डाल दी हूँ, उसमें भी स्ट्रॉबेरी का इमल्शन डाली हूँ, क्योंकि है ना मुझे इसे स्ट्रॉन्ग से इसकी खुशबू चाहिए थी। और ये है ना ऑर्डर का नहीं है, मैं घर के लिए बना रही थी। मैं बोली आज मैं भी Holi special बनाऊँगी, सब लोग बना रहे हैं, तो इस हिसाब से ना मैंने यूट्यूब पर ही देख के ये बना रही हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं कहीं ढूंढी थी, मुझे यूट्यूब पे दिखा, एक जन डाले थे तो मैं बोली लाओ मैं भी डालती हूँ। और ये बीच बीच में मैं क्रश डाल रही हूँ, आप इससे थोड़ा ज़्यादा भी डालेंगे तो भी चलेगा और नहीं भी डालेंगे तो भी अच्छा लगेगा। जब एमल्शन डालो ना तो वो इतना अच्छा उसका खुशबू रहता है ना कि मैं cake बना रही, इतना पूरे घर में इसकी खुशबू महक रही थी। तो आप लोग है ना इमल्शन अगर बनाते होंगे तो आपको पता होगा, अगर आप लोग नहीं बनाते हैं उससे तो आप लोग एक बार ट्राई ज़रूर करना। और इसमें मैं तीन लेयर करी थी और ये अस्सी ग्राम में प्रीमिक्स ली थी। अगर जब मैं पचास ग्राम लेती हूँ ना तो बहुत पतला पतला सा दो ही निकलता है, इसके लिए मैं तीन ली थी और घर के लिए था, कोई इशू नहीं था। और ये मैं दिखा रही हूँ कि एक छोटा सा ही कट लगाई हूँ, आप बड़ा बिल्कुल भी मत लगाना, नहीं तो बहुत ज़्यादा क्रीम आपके cake के ऊपर अप्लाई हो जाएगा। और ये है ना जो ऊपर है ना ये राउंड लगा रही हूँ ना, ये आप है ना थोड़ा सा ऊपर तक का ही करें, इससे क्या रहता है ना फिनिशिंग फट से हो जाता है। नहीं तो आप है ना फिनिशिंग जब देंगे ना तो आपको और एक्स्ट्रा क्रीम लगाना पड़ जाएगा बाद में, क्या फ़ायदे का। और पहले आप लोग प्लेट नाइफ़ लेके थोड़ा सा स्मच कर दें उसको, फिर स्क्रेपर यूज़ करें तो उससे क्या रहता है और जल्दी और अच्छे से हो जाता है। लेकिन अगर आप डायरेक्ट भी स्क्रेपर से करेंगे ना तो भी हो जाएगा, लेकिन आपको बहुत ज़्यादा घुमाना पड़ेगा स्क्रेपर। और ये है ना जब ऊपर क्रीम आ जाए चारों साइड से ना, फिर टॉप क्लीन करेंगे ना तो एजेस इसके बराबर रहते हैं। और ये है ना मैं फिनिशिंग दे दी हूँ, लेकिन उतना अच्छे से नहीं दी हूँ। अगर ये क्लियर रहता इसी टॉप प्लेन रखती तो मैं ज़रूर और फिनिशिंग देती, लेकिन है ना मुझे ये स्क्रेपर यूज़ करना था जिग जैग वाला, और इस पर ऊपर भी टॉपर भी करना था, इसके लिए मैं उतना ज़्यादा फिनिशिंग नहीं दी। लेकिन हाँ आपको इससे भी दो चार बार या एक बार में अगर आपका हो जाता है अच्छे से तो ठीक है, अगर नहीं होता है ना तो आप दो तीन बार इसको राउंड राउंड घुमाएंगे ना एकदम अच्छा बनता है, कोई दिक्कत नहीं है। और जब आपको टॉप पर अप्लाई करना रहे ना क्रीम तो वो मीडियम सॉफ्ट होना चाहिए, ज़्यादा हार्ड बिल्कुल भी ना लें, उससे क्या रहेगा कि आपका फिनिशिंग अच्छा नहीं होगा, थोड़ा फटा फटा सा लगेगा।
क्योंकि मेरे साथ भी ऐसा हो जाता है कभी कभी तो इसके लिए मैं आप लोगों को एक्सप्लेन कर रही हूँ कि आप लोग ऐसी गलती मत करें जो मेरे से होता है। और ये न्यूट्रल जेल है, ये पूरे बॉक्स में आता है वन के जी वाले में। ये मेरा थोड़ा है क्योंकि जब हमारे यहाँ जो cake का शॉप है, वहाँ पर अगर आपको थोड़ा भी चाहिए तो ऐसे बॉक्स में देता है। तो मैं थोड़ा थोड़ा ही लाती हूँ, ज़्यादा नहीं लाती हूँ क्योंकि नॉर्मल मुझे ये वाला ऑर्डर इतना नहीं रहता है। इसको है ना ग्लेजिंग जेल भी बोलते हैं और न्यूट्रल जेल भी बोलते हैं। आपको जो बोलना है, जो बोलें, लेकिन कोई कन्फ्यूज़न मत रखें कि ये अलग अलग है, दोनों ही सेम है। और मैं पाँच जगह पे ली हूँ और इसमें पाँच कलर ऐड कर रही हूँ। क्योंकि होली में ना बहुत सारे कलर रहते हैं, उस हिसाब से मैं ये बना रही हूँ। थीम भी मेरा वही है और इसके लिए ये आज वीडियो अपलोड करूँगी क्योंकि अगर किसी को कल बनाना रहे ना तो मेरा भी ये वीडियो आ जाए। और अगर ये बनाएँगे ना आप, नॉर्मल में भी बनाएँगे, ज़रूरी नहीं है कि होली में तो काफ़ी सुंदर इसका लुक आ रहा था। मुझे इतना अच्छा लग रहा था कि दिल कर रहा था कि कितने सारे फ़ोटो मैं क्लिक करूँ। तो आप लोग है ना ज़रूर एक बार ट्राई करना। Holi special नहीं, वैसे भी आप बना सकते हैं। बहुत ही सुंदर इसका लुक आ रहा था। और आपको है ना थोड़ा थोड़ा पानी डाल के और कलर डाल के हाथों से इसको रब कर लेना है और हाथों से ही इसको छींटे देने हैं अपने cake के ऊपर। और ये देखिए, ये मैं पहले येलो दी हूँ। ये देने के टाइम पे ना आपको थोड़ी सी सावधानी रखनी पड़ेगी कि आप है ना दीवार के साइड में मत रहें। मेरा क्या है कि यहाँ पर मुझे वीडियो बनाना रहता है, ज़रूरी नहीं है कि आप भी वीडियो बनाएँ। अगर आप बनाते होंगे तो आप मैनेज करें उस हिसाब से, लेकिन अगर आप घर के लिए बना रहे हैं ना तो दीवार के साइड से हट कर ये बनाएँ, क्योंकि जब आप ये छींटे देंगे ना तो आपके साइड साइड में भी बहुत उड़ता है। इसके लिए मैं ये बता रही हूँ कि आपका भी दीवार या कहीं ऐसा बनाए आपको ध्यान ना रहे, आपका वो घर ख़राब हो जाए, उस हिसाब से आप इस बात का ध्यान देंगे। और थोड़ा सा ध्यान ये भी देंगे कि आपको जो छींटे मारने हैं ना वो अपने cake से थोड़ा हटकर मारें, नहीं तो क्या रहेगा ना कि जो आप ये उंगली से मैं मार रही हूँ ना, ये वाला ना आपके cake पे लग के आपका cake ख़राब हो जाएगा और फिर आपको फिनिशिंग देने में काफ़ी टाइम लग जाएगा, क्योंकि ये कलर वाला है। अगर आप यहाँ पे ज़रा भी स्क्रेपर लगाएंगे ना तो पूरा कलर फैल जाएगा। तो आप है ना ऐसी गलती बिल्कुल भी मत करना, दूर से ही करना, थोड़ा ध्यान से। और जितना आपको मारना है उतना ज़्यादा मारें, जितना आपको कम करना है उतना आप कम करें। ये देखिए, ये मेरे सारे कलर करके हो गए हैं। और जो वो गार्निशिंग बनाई हूँ ना, वो गार्निशिंग इसी हिसाब से बनाई थी, ये सारे कलर ही उसमें यूज़ करी हूँ, अलग वाला नहीं करी हूँ। आप अपने मर्ज़ी से जैसा कलर करना है आप कर सकते हैं, खाली मैं आइडिया दे रही हूँ। और फिर है ना साइड में टेबल भी पोंछी हूँ, बोर्ड भी क्लियर करी हूँ। आप जब cake बनाए ना तो बोर्ड है ना एकदम ध्यान से पोंछ लिया करें, उससे cake की फिनिशिंग अच्छी आती है। आप फिनिशिंग कितना भी अच्छा दे देंगे ना, अगर आपका बोर्ड गंदा रहेगा तो cake का लुक बिल्कुल भी नहीं आता है। और ये मेरा है ना पाव के जी से ज़्यादा में तैयार हुआ था, साढ़े तीन सौ ग्राम में ये cake तैयार हुआ था, घर के लिए था, मैं बाहर के लिए बिल्कुल भी ऑर्डर नहीं था मुझे।
तो मैं है ना अपने हिसाब से थोड़ा कम ज़्यादा करके बना दी हूँ। क्रीम का भी क्या मेजरिंग दूँ, अगर हाफ़ के जी पाव के जी का आप बनाते तो मैं उतना दे देती, लेकिन ये है ना मेरा पाव के जी भी नहीं था, हाफ़ के जी भी नहीं था। और ये गार्निशिंग मैं ऐसे लगा दी हूँ। और ये जो फ्लावर्स में बनाई थी उसमें कलर तो थे ही नहीं। मुझे है ना पहले क्या करना चाहिए था, वो फ्लावर्स भी बनाना चाहिए था, उसके बाद छींटे देने चाहिए थे। लेकिन है ना कोई बात नहीं, मैं बाद में वो फ्लावर्स के ऊपर छींटे मार दी हूँ। मैं बोली ये खाली खाली सा है, अच्छा नहीं लग रहा है। और जिसके मैं देखी थी इसके ऊपर वो लोग चेरी लगाए थे, लेकिन मैं चेरी स्किप कर रही हूँ क्योंकि मुझे वो अच्छा नहीं लग रहा था। और ये मेरा प्यारा सुंदर सा cake अगर आप लोगों को पसंद आएगा तो please like share and subscribe ज़रूर कर देना, कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलना। और ये रहा मेरे cake का फाइनल लुक। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को पसंद आए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.